नवस्का दोस्तों मैं हूँ सिवम पांडे और आज मैं आप सब के सामने फिर से भारत के प्रमुख पर्व उत्सव और तेवहारों के याद करने की ट्रिक लेकर उपस्चीतुआ हूँ मैंने कहा फिर से इसका मतलब यह है कि मैंने इससे पहले इसका एक पार्ट अफ्लोट कर दिया है जिसमें हम लोगोंने लगवग 20 महत्पून उत्सव तेवहारों को देखा है जो कि याम की दृष्टी से बहुत ही महत्पून है और आज हम लोग इस वीडियो में सभी उत्सव है वह आपको टेलिग्रम ग्रूप में मिल जाएगा ठीक है तो आप उसे भी जॉइन कर सकते हैं तो देरी न करते हुए चले शुरू करते हैं पहला है दुरगा पूजा जो की पश्चिम बंगाल का प्रसिद्ध त्योहार है तो दुरगा पूजा जिसमें एक सब्द छिप है दुरग और पश्चिम बंगाल में एक सब्चिपव है बंगला तो एक तरफ दुरग की बात हो रही है और दूसरे तरफ बंगले की बात हो रही है तो आपको पता है कि दोनों घर ही है है अगर देखें तो दुरग भी एक घर होता है और बंगला भी एक घर होता है तो आ आप इसको भी याद रखिएगा कि दुर्गा पूजा अस्विन माह में मनाया जाता है अगला है बिहू तेवहार जो कि असम का परसिद्ध तेवहार है तो यह सबको पता है क्योंकि जो बिहू है वह असम का लोकनित भी है तो सब को यह पता है और जिसको नहीं पता तो awesome में एक सब चिपाओ है awesome और बिहु में सब चिपाओ है बहु तो हमेशा लोग बहु के सामने क्या बोलते हैं कि बहु awesome है यानि बहुत अच्छी है कोई भी बहु के सामने बहु की बुराई नहीं करता अगर बहु के बारे में बुरा बोलेगा तो बहु गुस्सा हो जाएगी और हो सकता है खाना भी ना दे है ना तो हमेशा बहुओं को क्या बोलते हैं सामने से कि बहु जो भी काम करती है या कि बहु जैसी भी है ओसम है तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं अगला है रासलिला जो कि मनिपूर का प्रसिद्य तेहार है साथ ही लाई हरिवा, सगाई और याओ संग भी मनिपूर के ही प्रसिद्य तेहारों में से हैं तो याद करना बहुत ही आसान है मनिपूर में सब्द लिखा हुए मनी यनि पैसे की बात हो रही है रासलिला में रस रस नहीं जूस की बात तो जूस कैसे मिलता है मनी से तो मनी से मनिपूर और रस से रासलिला ठीक है अगला है लाई हरीबा तो लाई हरीबा में लाई सब्द तो लाई तो आपको पता ही होगा क्यूआ भी मनी से ही मिलती है तो मनी से मनी पूर और लाई से लाई हरीबा फिर है सगाई तिवार और याओ संग तो याओ संग में सब्द लिखा हुए संग यानि साथ की बात हो रही है और सगाई तो आपको पता ही होगा तो सगाई किसी ना किसी के संग में होती है और जब सगाई का उस्सा रखा जाता है तो आपने देखा होगा कि बहुत साम है सगाई ठीक है तो गलत मत समझना अगला है जली कट्टू जो कि तमिलनाडू का प्रसिद्ध त्योहार है तो यह सब को पता होगा क्योंकि इस पर सुप्रीम कोट ने रोंक लगाई थी क्योंकि बैलों के साथ युदि किया जाता था जिससे पसूओं को भी नुकसान पह करता है ना अगर किसी व्यक्त को कोई जली कट्टी सुनाएगा तो यह दुबारा मिलना पसंद नहीं करेगा तो मिलने से तमिलनाडू और जली कट्टी से जली कट्टू तो जली कट्टू कहां का प्रसिद्ध त्योहार है दोस्तों तमिलनाडू का ठीक है आगे बढ़ते ह अगला है त्याग राज त्योहार जो की तमिलनाडू का ही प्रसिद्य त्योहार है वैसे यह पूरे उत्तर भारत में मनाया जाता है और खास कर यह तमिलनाडू के तंजावुर में मनाया जाता है जिस करन से हम लोग तमिलनाडू को याद करेंगे तो त्याग राज में एक सब्द लिखाओ है त्याग ना है ना त्याग राज में एक सब्द लिखाओ है त्याग देना अर्थात किसी भी चीज को छोड़ देना और तमिल नाडू में एक सब्द छिपाओ है मिलना तो जाहिसी बात है कि छोड़ना और मिलना दोनों एक दूस से सम्मंदित है अगला है इस्टर तेवार जो कि इसाई धर्मे से सम्मंदित है यह तेवार इसा मसीजी के पुनर जीवित होने पर मनाया जाता है मतलब इसी दिन इसा मसीजी पुनर जीवित हुए थे जिस करण से उसा मनाया जाता है तो इसको याद करना बहुत ही आसान है क् इसाई में भी इस सब्द छिपा हुआ है तो दोनों एक दूसरे से मैच करते हैं तो इस्टर तेवार किसका प्रसिदी तेवार है दोस्तों इसाई धर्म का ठीक है और यह चीज आप याद रखिएगा कि यह इसा मसीजी के पुना जीवित होने पर मनाया जाता है मतलब उसी के लिए यह उत्सव मनाया जाता है अगला है गुड फ्राइडे जो कि इसाई धर्म से समंधित है गुड फ्राइडे जो कि इसा मसीजी के सही दिवस के रूप में मनाया जाता है तो इसको कैसे याद करेंगे गुड फ्राइडे में सब्दे लिखा हुए God यानि भगवान की बात हो रही है और इसाई में सब छिपा हुए साई तो साई बाबा को हम लोग भगवान से कम तो दर्जा देते नहीं है तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि दोनों साइट भगवान के हिनाम आ रहे हैं तो गुड फ्राइडे किसका प्रसिद देते वहारे दोस्तों इसाई धर्म का ठीक है अगला है लोसांग उसाओ जो कि सिक्किम का प्रसिद उसाओ है कैसे याद करेंगे लोसांग में एक सब छिपा हुए लोस लोस यहनि पैसे रुपए की बात हो रही है क्योंकि लोस किसे होता है पैसे का होता है और सिक्किम में सिक्का सब इचिपा हुए तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि लोसांग कहा का प्रसिद उसाओ है ठीक है आगे वढ़ते हैं अगला है सागा दवा जो कि बहुत धर्मे से सम्मंधित उस्व है साथ ही काल चक्र उस्व भी बहुत धर्मे से ही सम्मंधित है कैसे याद करेंगे काल चक्र में एक सब्द लिखा हुए काल और बहुत धर्मे में एक सब्द लिखा हुए बुद्धी तो आपने हमेशा सुना होगा एक कहावत कि बिनास काले विप्रीत बुद्धी है ना कई बार आपने यह सुना होगा बहुत से लोगों के मुझ से कि बिनास काले विप्रीत बुद्धी तो काले से हो गया काल चक्र और बुद्धी से बौध धर्म तो काल चकर किसका प्रसीद ते वहारे दोस्तों बहुत धर्म का और हमेशा यह कौन बोलता है अपने सगे बोलते हैं जो कि हमारा बुरा नहीं चाहते तो सगे से सागादावा क्योंकि वही समझाते हैं कि बिनास काले विपरीध बुद्धी हो गई है आप ऐसा मत करो ये गलत है तो सगे से सागादावा और काल चक्र दोनों किस से सम्मंदित हैं? बहुत दिधर में से ही. या फिर आप सागा दावा को ऐसे भी याद कर सकते हैं, कि दावा में एक सब चिपवेट दाओ, दाओ पेच होता है ना, जो कि हमें सब बुद्धी से ही किया जाता है. तो इसको भी आप ऐसे याद कर सकते हैं. आगे बढ़ते हैं, अगला है उगादी पर्व, जो कि दक्षिन भारत से सम्मंदित है, तो इसको मैं आपको ट्रिक से नहीं बताऊँगा, क्योंकि कभी-कभी इसमें तीन ओप्सन आते हैं, कभी करनाटक पूछता है, तो कभी आंधर प्रदेश और कभी तिलंगाना, तो इसकी ट्रिक मैं आपको नहीं बताऊँगा, बस ध्यान रखिएगा, मैंने इसको लिष्ट से बाहर इसलिए नहीं किया है, जिससे एक भी क्वेशन पर्व से ना छूटें, तो आप याद रखिएगा कि जो उगादी है, उसके लिए तीनों आप्सन आ सकते हैं, कौन-कौन से, करनाटक, आंधर प्रदेश और तिलंगाना, और तीनों एक साथ कभी नहीं आएंगे, एक ही आएगा, तो सही जो आप टिक कर सकते हैं, आगे बढ़ते हैं, अगला है गुडी पर्व, जो कि महाराष्टी से समंदेत है, तो गुडी को याद करने के लिए कर लेते हैं, गदा, ठीक है, गुडी को याद करने के लिए कर लेते हैं, गदा, और महाराष्टी में एक सब्द लिखा हुआ है, अस्त्र महान अस्त्र तो गदा एक अस्त्र है तो गदा से हो गया गुड़ी पर्व और अस्त्र से महाराष्ट है तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि जो गुड़ी पर्व है वो कहा का प्रसी देते हो रहे हैं महाराष्ट का अगला है विशू पर्व जो कि केरल से सम्मंदेत है साथ ही मकर विलक्कू भी केरल से ही सम्मंदित है तो कैसे याद करेंगे केरल में अगर के से एक ही मात्रा को हटा दें तो सब्द मिलेगा कर और कर से होता है करक रेखा है ना विसू से विस्वत रेखा और मकर से मकर रेखा आपको पता है कि ये तीनों रेखाएं हैं कौन कौन सी करक रेखा मकर रेखा और विस्वत रेखा तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि विसू अर्थात विस्वत से विसू तो जो विसू परवे कहा मनाया जाता है केरल में और मकर तो मकर से मकर विलकू तो मकर विलकू भी कहा मना अगर आप चाहें तो देख सकते हैं बाकी आपकी इच्छा तो चलिए आगे वढ़ते हैं अगला हेसिम गुमपा जो की लद्दाख का प्रसिद तोहार है कैसे याद करेंगे लद्दाख में एक सब्द लिखा हुए दाख तो दाख को याद करने के लिए कर लेते हैं दाथ ठ दिखेंगे हैंना अगर कोई बेक्ती हसता है और अगर उसके दाथ हैं तो दाथ दिखेंगे तो दाथ से ओगया दाख रतार लद्दाख और हसी से हेसिम गुमपा परका प्रसिद तेते हो है लद्दाख का ठीक है अब इस वीडियो का लश्ट पॉइंट बच़ता है वह है थारू जंजाती से समंदित ठीक है आपसे question पूछा जाता है इग्याम में कि दीपा वाली को सोक के रूप में कौन सी जंजाती मनाती है तो इसका सही जवाब होगा थारू जंजाती आप इसको याद रखिएगा मैंने इसलिए इसको include कर दिया क्योंकि एक्याम में पूछा जाता है तो इस तरह से अपने वीडियो complete हुआ मैं आपको बता दूँ कि अगर आपने भारत के पर्व उस्सों और त्योहारों से समंदित दोनों पार्ट देख लिए हैं तो इक्याम में आपसे इससे बाहर से question नहीं पूछे जाएंगे ठीक है और मैं इसका MCQ test भी करवाऊँगा तो आप उस test को भी दीजिएगा जिससे आपको पता चल सके कि कितने % आपको याद हो चुका है और इसकी PDF आपको टेलिग्राम में मिल ही जाएगी तो अगर आप चैनल पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद